तो आज हम बात करेंगे कि आप लोग अपने ppf account में अपने nominee को कैसे ऐड कर सकते हैं या फिर पहले से ऐड है तो आप उसको कैसे अपडेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको yono app को ओपन कर लेना है। yono app में आने के बाद आपको इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब यहाँ पे आपको एक नीचे ऑप्शन मिलता है सर्विस रिक्वेस्ट का, सिंपली आपको इसी के ऊपर टिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ पे व्यू मोर का ऑप्शन दिखेगा, सिंपली आपको इसी के ऊपर टिक करना है। अब इसके बाद यहाँ पे आपको एक अकाउंट का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको सिंपली अकाउंट वाले ऑप्शन पे टिक करना है। अब यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलता है मैनेज nominee का, जो कि ये ऑप्शन आप सभी को मिलेगा। तो सिंपली आपको इसी मैनेज nominee के ऊपर टिक कर देना है। अब इसके बाद यहाँ पे ऑटोमेटिक जो आपका ppf account होगा वो दोस्तों आपको यहाँ पे ऑटोमेटिक सिलेक्ट हो जाएगा। जो आपका बैलेंस होगा वो भी दोस्तों आपको यहाँ पे मेंशन होगा। इसके बाद अगर मेरा कोई पहले से nominee ऐड है तो वो भी आपको दोस्तों यहाँ पे शो होगा कि आपका कौन सा nominee है। अब इसके बाद यहाँ पे नीचे लिखा हुआ है to delete the nominee visit the branch. तो अगर पीपीएफ में आपको किसी nominee का पहले से ऐड है और आप उसको हटाना चाहते हैं तो इसके लिए आपको दोस्तों ब्रांच जाना पड़ेगा। अब यहाँ पे अपने nominee को ऐड या फिर अपडेट करने के लिए आपको सिंपली इस ऑप्शन पे टिक करना है। अब यहाँ पे ppf account में दोस्तों आपका एक ही nominee होगा, क्योंकि यहाँ पे अभी एक ही ऑप्शन आ रहा है। आई मीन दोस्तों आप लोग अपने ppf account में सिर्फ एक nominee ही ऐड कर पाएंगे। आप लोग अपने ppf account में सिर्फ एक ही nominee दोस्तों ऐड कर पाएंगे। अगर आपका पहले से कोई ऐड है तो आप वहाँ पे चेंजेस कर सकते हैं। सपोज़ यहाँ पे मेरा पहले से ऐड है तो मैं अगर चाहूँ तो इसको मैं एडिट कर सकता हूँ। यहाँ पे आपको क्या-क्या लिखना होता है nominee में, तो यहाँ पे आपको nominee का जो जिसको भी nominee बना रहे हैं उसका नाम लिख दीजिए, उससे जो भी रिलेशनशिप है वो आपको यहाँ पे लिखना होता है, माता है पिता है जो भी हो वो आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ को फिलअप करना होता है। तो दोस्तों सजेशन ये होगा डेट ऑफ बर्थ वही डालें जो उनकी वैलिड, अ, आईडी में लिखा हो, वहीं आपको डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे डालना चाहिए। इसके बाद यहाँ पे नीचे एड्रेस आ रहा है तो आपको यहाँ पे प्रॉपर दोस्तों एड्रेस भी डालना है उसकी आईडी प्रूफ से। यहाँ पे मैंने डेट ऑफ बर्थ, नेम और रिलेशनशिप और यहाँ पे एड्रेस को मेंशन कर दिया है। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे एक सबमिट का ऑप्शन डाउन साइड में मिलेगा। तो सिंपली आपको अपने nominee की डिटेल्स को भरने के बाद आपको इसे सबमिट वाले ऑप्शन पे टिक कर देना है। तो दोस्तों सबमिट वाले बटन पे क्लिक करने के बाद आपके ppf account में आपका nominee add and update हो जाएगा। तो दोस्तों ये तरीका मैंने आप सभी को बताया कि आप लोग अपने ppf account में अपने nominee को कैसे ऐड करेंगे। और अगर दोस्तों आपको अपने सेविंग अकाउंट में भी अपने nominee को ऐड करना है तो उसका ऑप्शन दोस्तों आपको यहाँ पे जब फ्रंट में आएंगे, पहला पेज खुलेगा योनो का, इसके बाद आपको यहाँ पे अकाउंट का ऑप्शन मिलता है। तो सिंपली आपको अकाउंट वाले बटन पे क्लिक करना होता है। इसके बाद आपको यहाँ पे एक एरो मिलेगा, ये आपका जो अमाउंट लिखा होता है उसके सामने एक एरो होगा, उस पर आप सभी को टिक करना है।
इसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे एक nominee का ऑप्शन आ जाता है जो कि व्यू nominee details हो गया, यहाँ पे नीचे आपको दिखेगा। उसी के सामने यहाँ पे एडिट का एक ऑप्शन मिलेगा। तो सिंपली यहाँ पे जब आप एडिट पे क्लिक करेंगे तो अब दोस्तों आप लोग अपने सेविंग अकाउंट में जो भी nominee आप ऐड करना चाहते हैं वो आप यहाँ से कर पाएंगे। अब दोस्तों यहाँ पे एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है, कभी भी जब आप nominee को ऐड करें वहाँ पे दोस्तों जो भी डिटेल्स आपको वहाँ भरनी है nominee की, वो उसकी आईडी प्रूफ से जरूर मैच करा लेना है। अगर आप एड्रेस भर रहे हैं तो एड्रेस भी उसके आईडी प्रूफ से मैच कराना है। जो भी एड्रेस उनके आईडी प्रूफ में है वही एड्रेस आपको वहाँ पे मेंशन करना है, वही डेट ऑफ बर्थ मेंशन करनी है। जैसे दोस्तों नाम लिखा हुआ होता है वैसे ही दोस्तों आपको वहाँ पे नाम ऐड करना है। तो I hope दोस्तों आप सभी लोग को ये प्रोसेस समझ में आया होगा। फिर भी दोस्तों अगर आपको ये nominee वाला प्रोसेस करने में या फिर कोई भी दिक्कत होती है या फिर आपको कोई भी सवाल हो दोस्तों, तो बेफिक्र होके कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं और मैं आपके कमेंट का उत्तर जोड़ दूंगा। Thanks for watching दोस्तों, बाय बाय।